sushant singh Rajput केस में अब बड़ी मछलियों को पकड़ने के लिए कार्रवाई एजेंसी के द्वारा होनी स्टार्ट हो गई है। सबसे पहले तो इसमें जो है rhea chakraborty और Imtiaz khatri का जो नाम सामने आ रहा था, उन तक आखिरकार कैसे पहुंचा जाए, उन सब चीज़ों को लेकर एजेंसी ने अपना जो है गेम प्लान बना लिया है। और सबसे पहले rhea chakraborty सॉरी जो Imtiaz khatri है उसको उस तक कैसे पहुंचा जाए, उन्हीं सब चीज़ों को लेकर जो Imtiaz khatri के साथ जिस व्यक्ति का कनेक्शन था, हरीश खान करके जो एक ड्रग पेडलर जिसको कल अरेस्ट किया गया है, उसको इन एजेंसी ने अरेस्ट किया और उससे अब जो है लगातार पूछताछ की जा रही की जा रही है और बताया जा रहा है कि आने वाले टाइम पे Imtiaz khatri भी ncb के गिरफ्त में होगा, क्योंकि उसका भी कहीं ना कहीं कनेक्शन है। और खासकर कि हरीश खान जो है इसका कनेक्शन दाऊद के साथ में है और Imtiaz khatri का भी कनेक्शन जो है दाऊद के साथ में स्टार्टिंग में आया था, ये सब आप सबको पता होगा। और रही बात दूसरी जो rhea chakraborty को लेकर है, rhea chakraborty के खिलाफ जिन लोगों ने बयान दिया था उनको जो है ncb ने सम्मन भेजा है। आपको बता दूं कि जो sushant सिंह राजपूत के गार्ड बॉडीगार्ड थे उन तीन लोगों को जो है सम्मन भेजा गया है। इनमें से किसी का नाम अभी पब्लिक नहीं किया गया है कि किसके किसको जो है सम्मन भेजा गया है, लेकिन तीन बॉडीगार्ड थे sushant सिंह राजपूत के, इसमें से एक नवीन था, दूसरा जो था वो मुस्ताक था। तो आपको बता दूं कि जो अभी सम्मन भेजा गया है इन, इनमें से जो मुस्ताक और नवीन है, तीन दोनों ने अपना अलग अलग स्टेटमेंट दिया था। नवीन और एक दू, जो दूसरा बॉडीगार्ड है जिसके नाम अभी मुझे क्लियर नहीं है, उन दोनों ने रिपब्लिक भारत पे आकर अपना इंटरव्यू दिया था, जहां पर उन्होंने बोला था कि sushant सिंह राजपूत कभी भी ड्रग्स नहीं लिया करते थे और वो कभी भी सुसाइड नहीं कर सकते थे। उसमें उन्होंने rhea chakraborty को लेकर काफ़ी बड़े बड़े स्टेटमेंट दिए थे, जिसमें उनकी तरफ से rhea chakraborty के खिलाफ स्टेटमेंट दिए गए थे। लेकिन वहीं जब मुश्ताक की बात की जाए तो मुश्ताक जो है उसने rhea chakraborty को सपोर्ट किया था और sushant सिंह राजपूत को बहुत ही बड़ा एडिक्टेड चर्ची बताया था, जिसमें बहुत सारी चीज़ें जो है sushant सिंह राजपूत के खिलाफ में उसने बोली थी, जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा था, आप सबको पता है। तो इन सबको जो है सम्मन भेजा गया है। सबसे बड़ी बात कि इसमें अगर जिन लोगों ने rhea chakraborty के खिलाफ स्टेटमेंट दिया है, जो दो बॉडीगार्ड हैं, अगर उन्होंने इसके इस सारे के सारे चीज़ पे rhea chakraborty के खिलाफ आके स्टेटमेंट दे दिया, जैसा कि इनको सम्मन भेजा गया है अभी, अगर इनको बुलाया गया है तो इनसे अगर पूछताछ होगी, अगर इन, इन्होंने अपना जवाब दे दिया तो और rhea chakraborty के खिलाफ दे दिया, तो इसका मतलब साफ है कि rhea chakraborty भी एक दो दिन के अंदर अंदर अरेस्ट हो जाएगी। सबसे बड़ी बात कि rhea chakraborty के खिलाफ पहले ही एविडेंस है, तो आखिरकार क्यों rhea chakraborty को अरेस्ट नहीं किया जा रहा है? तो यही एक मेन रीजन है कि एकदम पुख्ता एविडेंस जो है ncb अपने हाथ में लेना चाह रही है, इसीलिए rhea chakraborty के ऊपर अभी तक हाथ उसने नहीं डाला, क्योंकि पिछली बार आपने देखा वो कैसे छूट गई दो चार दिन में, सेम वही चीज़ इस बार भी हो सकता है। इसीलिए ncb की टीम पूरी तरह से इंक्वायरी कर रही है और वन बाय वन करके जो इस केस में जुड़े हैं, जिन्होंने आंखों देखा, जो आई विटनेस हो सकते हैं, उनसे जो है लगातार पूछताछ पूछताछ कर रही है ncb की टीम और आने वाले टाइम पे जो है rhea chakraborty जल्द ही अरेस्ट होगी। आपका क्या ओपिनियन है? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।